अप्रेल 2011 को थोनी ने क्रिकेट अतिहास के समान एक मुद्रा को मारा 11 गेंदों पर जीत के लिए 4 रन के साथ माही ने नुबान कुल शेकर की गेंद को लॉंग ओन पर लपका और वान खेड़े को एक तरफन दास में भीजा गेंद बल्ले के मास से टकराई और इसकी आवाज ने स्टेटियम में सभी को आश्वासत किया भारत 28 साल के अंतराल के बाद विशकब फिर से उठाएगा और माही की अनुवर्ती एक प्रतिष्ठत तस्वीर बन जाएगी खास बात यह है कि धोनी का रिबॉक लेबल वाला बल्ला खेल के इतिहास पे सबसे महंगा बल्ला है महेंडरु सिंग धोनी का सबसे महंगा क्रिकेट वैट एक लाख का है जो की एक लाख एकसट हजार दोस्तों पिच्यानवे के निलामी में बेचा गया है जिसे आर के ग्लोबर्स, शेयर्ट एंड सीक्योरिटीज लिमिटेज इंडिया ने MS धोनी के इस्ट मीट्स वेस्ट चैरिटी डिनर ब्रिटिन से खरीदा था अब बता देए कि 18 जुलाई 2011 वेश्विकप 2011 फाइनल में महिंद्र सिंग धोनी द्वारा 2 अप्रेल 2011 को कलावान खेर स्टेडियम में विज्जे शॉट पर बल्ले का इस्तमाल किया गया था धोनी भारत के सबसे सफल क्रिकेट कपतान में से एक हैं ये तो आप चानते ही हैं अब बता देए कि धोनी ने भारत को दो विश्विकप दिलाए सितंबर 2007 में दक्षिन अफ्रिका में आयो जित ICC वर्ल्ट 20 के उद्गाटन और 2011 ICC ODI विश्विकप के लिए लीट किया था और भारत ने उसके तहट ICC चैंपियन ट्रॉफी भी जीती थी चलिए फिलाल के लिए ताही बाकि ऐसी खबर जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहेए प्यमिस मीडिया